हाय गाइस, आज भाई अपन मेंस की जो सीरीज है कि भाई mains क़ैसे crack करना है वही अपन कंटिन्यू करेंगे। आज जो अपन डिस्कस करेंगे भाई जो रीजनिंग है, मैन मेंस की रीजनिंग है वो कैसे करेंगे, ठीक है। तो चलो शुरू करते हैं। तो भाई आपने प्री क्लियर कर लिया है, ठीक है, प्री क्लियर करना है, अब आप मेंस में बैठे हो। तो एक छोटा सा मैं प्री में बता दे रहा हूँ, अगर जिसका प्री क्लियर नहीं है तो भाई अगर प्री में कैसे अटेम्प्ट करना है मैं बता दे रहा हूँ। प्री में हमेशा याद रखना कि अगर रीजनिंग अटेम्प्ट करने बैठे हो तो बंडल्स वाले क्वेश्चन पहले करना है, ठीक है। पजल बाद में करनी है, पहले बंडल्स वाले क्वेश्चन करना है, जैसे स्लॉग्स हुआ, ठीक है, इनइक्वालिटी हुई, ठीक है, ये बंडल्स वाले पहले क्वेश्चन जो है वो पहले करना है, फिर आपको पजल उठाना है, क्योंकि पजल बहुत ट्रिकी होती है और उसमें आप कभी भी फंस सकते हो। तो पहले बंडल्स वाले क्वेश्चन फिर पजल उठाना, ठीक है। ये प्री मैंने एक छोटा सा रिव्यू दे दिया प्री के लिए। अब मेंस की बात आ जाती है, मेंस में कौन कौन से टॉपिक आते हैं। एक तो पजल आता है, ठीक है, डाटा सफिशिएंसी आती है, कोड इनइक्वालिटी आती है और क्रिटिकल और लॉजिकल रीजनिंग आती है। तो अब मैं इसमें बताऊंगा कि भाई ये कहां कहां से पढ़ना है। अगर आपका प्री निकल गया है तो ऑब्वियसली आपने बेसिक तो कंप्लीट कर चुका है और आपका सिलेबस कंप्लीट है, ठीक है। तो याद रखना प्री के लिए भी और मेंस के लिए भी अगर आप डाटा सफिशिएंसी या कोडेड इनइक्वालिटी देख रहे हो तो ये पूरा सिलेबस एक चैनल ने कवर किया हुआ है, वो है फील फ्री टू लर्न। मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तो आप जाके देखना। अगर आपका प्री भी नहीं निकला है और आप रीजनिंग ढूंढ रहे हैं कि भाई मैं कहां से तैयारी करूं, तो ये वो चैनल है जहां पे सब कुछ फ्री है, यानी नॉर्मल बेसिक से लेके एडवांस तक फील फ्री टू लर्न है। रीजनिंग का बहुत अच्छा चैनल है। हाँ, ये थोड़ा सा इसका लैंग्वेज यानी इंग्लिश है, पर वो सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, जहां से मैंने एकदम बेसिक्स कंप्लीट किया है अपना, ठीक है। अब आती बात है critical reasoning और लॉजिकल रीजनिंग के लिए। critical reasoning और लॉजिकल रीजनिंग आपको कहां से पढ़नी पड़ेगी, एक लर्निंग capsule का दो तीन घंटे का एक वीडियो डला है पूरा, उसने पूरा क्रिटिकल और लॉजिकल रीजनिंग कवर किया हुआ है, बहुत ही अच्छे से समझाया हुआ है, आप जाके देखना उसको। ये भी, इसकी भी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर दूंगा कि वो बताते हैं कि कैसे अटेम्प्ट करना है, कैसे अटेम्प्ट नहीं करना है, ठीक है। अब puzzles की बात आती है, याद रखना कि ये जो मेंस में आएगा, मेंस में आपको कुछ भी नहीं बनेगा, याद रखना। इतना टफ आता है मेंस, जो भी Ibps po का, Sbi PO का, RRB po का टफ आता है। जो कुछ चीजें हैं जैसे डाटा सफिशिएंसी बनेगी आपको, क्रिटिकल एंड लॉजिकल रीजनिंग बनेगी, ठीक है, थोड़ी एक दो पजल बन जाएंगी। याद रखना घबराना नहीं, ठीक है, कुछ नहीं बनता है, जितना बन रहा है उतना कर दो बस, क्योंकि कट ऑफ भी लो गिरेगा और आप जब अटेम्प्ट पूछोगे दूसरे से तो आपके बराबर के ही अटेम्प्ट करेंगे। तो अब आ जाते हैं puzzles की बात। याद रखना इसमें भी puzzles आपको लास्ट में करनी है, ठीक है, पहले आपको बाकी टॉपिक्स करने हैं, ठीक है, इसमें और लास्ट में आके आपको पजल करनी है। आप पजल कहाँ से पढ़े भाई, मेंस की पजल के लिए के लिए कहाँ ढूंढे, ठीक है, तो अंकुश लामा सर का पूरा एक प्लेलिस्ट डली हुई है मेंस के puzzles के लिए, ठीक है, तो वो आप जाके देखो, उन्होंने बहुत अच्छे से पढ़ा हुआ है, पढ़ाया हुआ है, ठीक है।
तो अब बात आ जाती है कि भाई आ, कि मैं ये सारे टॉपिक कितने दिन में कंप्लीट कर लूंगा। देखो आपका एक प्री निकल चुका है, अब आपने पहली बार मेंस के लिए प्रिपरेशन किया है, ठीक है, तो आपको थोड़ा टाइम लग सकता है, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा यानी टाइम देके पढ़ें, अच्छे से पढ़ें, ऐसे जल्दी जल्दी मत पढ़ें, क्योंकि एक बार पढ़ेंगे खत्म हो जाएगा टॉपिक, उसके बाद आपको सिर्फ प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। इसमें भी आप क्या करना, जैसे कोई भी टेस्ट सीरीज कर रहे हो तो उसका रीजनिंग सेक्शन उठा के कर लेना, प्रैक्टिस करने के लिए रीजनिंग सेक्शन उठा के कर लेना, और अड्डा के जो मेंस के क्विज आते हैं वो आप लगा सकते हैं, ठीक है। और जो भी डाउट हो आपको, या फिर कोई टॉपिक नहीं मिल रहा है, कुछ टॉपिक रह गया है, तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम या फिर इंस्टाग्राम में मैसेज कर सकते हैं, मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। Thank you, thank you so much.